स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से अपने YouTube channel medicine review में, जहां आप पाते हैं सभी दवाइयों का रिव्यू। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर कोई दवा खाने से उस दवा का हमारी बॉडी पर कोई रिएक्शन हो जाए तो उस रिएक्शन को ठीक करने के लिए कौन-कौन सी मेडिसिन यूज में ली जाती हैं, तो इसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे कि अगर किसी को कोई दवा रिएक्शन करती है तो उसके क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं। तो वो कॉमन सिम्टम्स हैं त्वचा पर चकत्ते होना, स्किन पर खुजली होना, हिप्स यानी कि स्किन पर पित्ती आ जाती है, स्किन पर सूजन होना, सांस लेने में दिक्कत होना जैसे कुछ कॉमन सिम्टम्स दिखाई देते हैं दवाई के रिएक्शन करने पर। इसके साथ ही कुछ डेंजर सिम्टम्स भी दिखाई देते हैं दवाई के रिएक्शन करने पर। तो वो कुछ सीवियर सिम्टम होते हैं, उनमें जैसे कि उल्टी या मतली होना, चक्कर आना, कमजोरी, आंखों के सामने अंधेरा सा छा जाना, दिल की धड़कन तेज होना, ब्लड प्रेशर का कम होना, सांस लेने में दिक्कत होना, बेहोश हो जाना, ये कुछ सीवियर सिम्टम्स होते हैं हमें दवाई के रिएक्शन होने पर। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि किसी भी दवा के हमारी बॉडी पर रिएक्शन करने के क्या कारण होते हैं। जब अपना दवा जो है अपना असर न दिखाकर कुछ और ही असर दिखाने लगती है, जिसे कि हम रिएक्शन कहते हैं। तो दोस्तों जब भी हम कोई मेडिसिन या ड्रग्स लेते हैं तो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम है वो दवा को सबसे पहले डिटेक्ट कर लेता है कि जो दवा हमने खाई है वो हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक तो नहीं है। तो वहीं पर हमारा इम्यूनिटी सिस्टम जो है फाइंड करता है कि वो दवा हमारे शरीर के लिए हानिकारक है, तो उस कंडीशन में जो है वह एंटीबॉडी उसके अगेंस्ट बनने लगता है और इसी तरीके से रिएक्शन होता है। साथ ही दोस्तों अनुवांशिक कारणों से भी कुछ लोगों में दवाई का रिएक्शन होता है। तो दोस्तों अब जानते हैं कुछ ऐसी मेडिसिन के बारे में जो सबसे ज़्यादा रिएक्शन करती हैं। तो वो है एंटीबायोटिक, जैसे कि पेनिसिलिन, यानी कि एंटीबायोटिक दवाएं जो हैं रिएक्शन बहुत ही जल्दी कर सकती हैं। पेन रिलीफ मेडिसिन जैसे कि एस्प्रिन, आइबुप्रोफेन, एसिटामिनोफेन, ये पेन किलर मेडिसिन होती हैं जो बहुत ही जल्दी रिएक्शन दिखाती हैं। कैंसर ड्रग्स जो कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए दवाई दी जाती हैं वो भी बहुत ही जल्द रिएक्शन शो करती हैं। ऑटो इम्यून ये भी बहुत ही जल्दी रिएक्शन शो करती हैं। तो दोस्तों आप जानते हैं कि दवाई के रिएक्शन शो करने पर जो है उसका इलाज जो है किस प्रकार से किया जाता है। तो उसमें जो सबसे पहली मेडिसिन है वो दो इंजेक्शन है, एविल और डेकडान इंजेक्शन। इन दोनों इंजेक्शन को साथ में मिलाकर दिया जाता है मरीज को, जिससे कि उसकी जो है रिएक्शन बहुत ही जल्दी सही हो जाता है। एविल इंजेक्शन की कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर जो है फेनिरामाइन मेट दिया होता है और डेकाडान इंजेक्शन के अंदर डेक्सामेथासोन दिया होता है।
और इन दोनों इंजेक्शनों का यूज अगर आपको एलर्जी की प्रॉब्लम है, स्किन पर खुजली हो रही है, स्किन पर चकत्ते हो गए हैं, तब इन इंजेक्शन को मिलाकर लगाया जाता है। और इन इंजेक्शन को आईवी यानी इंट्रावेनस रूट से लगाया जाता है, जिससे कि पेशेंट को दवाई के रिएक्शन से बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो है सिट्रिजन हाइड्रोक्लोराइड का इंजेक्शन। दोस्तों इस इंजेक्शन का यूज तब लिया जाता है जब एविल और डेकाडान इंजेक्शन काम नहीं करते, तो उस समय इस सेट्रिजन हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। इस इंजेक्शन का यूज अगर आपको शरीर पर रिएक्शन के कारण पित्ती आ गई है, स्किन पर लाल लाल चकत्ते हो गए हैं, खाने से कोई एलर्जी हो गई है, तब इस इंजेक्शन का यूज जो लिया जाता है। और इस इंजेक्शन को भी आईवी लगाया जाता है ताकि मरीज को जो है बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है। नेक्स्ट इंजेक्शन की बात करें तो है प्रोमेथाजाइन इंजेक्शन, जो आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर जो है फेनरगन नाम से मिल जाता है। इस इंजेक्शन का भी काफ़ी ज़्यादा यूज लिया जाता है रिएक्शन को ठीक करने के लिए। साथ ही इसका यूज एलर्जिक रिएक्शन को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। और इस इंजेक्शन को जो है आईएम तथा आईवी दोनों रूट से लगाया जाता है। नेक्स्ट इंजेक्शन की बात करें तो है एपिनेफ्रिन इंजेक्शन। दोस्तों ये भी काफ़ी अच्छी मेडिसिन है और बहुत ही ज़्यादा यूज में ली जाती है दवाई के रिएक्शन को रोकने के लिए। और इस इंजेक्शन का मेनली यूज जो है सीवियर एलर्जिक रिएक्शन को रोकने के लिए किया जाता है। साथ ही अगर आपको किसी कीड़े ने काट लिया है, मधुमक्खी ने काट लिया है, तब भी इस इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। इसके अलावा अगर आपको किसी फूड से एलर्जी हो गई है तब भी इस इंजेक्शन का यूज लिया जाता है। तो दोस्तों ये थी जानकारी दवाओं से होने वाले रिएक्शन के ट्रीटमेंट के बारे में। तो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो thanks friends and Vande Mataram.